जितना ही छोटा मंद्र है उतना ही ज़्यादा प्रभाव दिखाता है नमस्कार दोस्तों मैं हूं सुवोध यादव आज मैं आप सबके लिए मा काली के मंत्र लेके आया हूं ये मंत्र जाप करने से मा काली आपको दर्सन दे सकते हैं इस मंत्र को बिधी पुरवक से जाप करके आप मा काली के दर्सन पा सकते हैं ये मंत्र मैं एक बहुत ही बड़े पुजारी से बहुत बिंती करने के बाद ये मंतर उन्होंने मिरे को दिये है आज मैं आप सब को ये मंतर बताने वाला हूँ और इसमें क्या क्या समान चाहिए ओभी मैं आपको बताऊंगा पहले मैं आप सब को आसन के बारे में बताऊंगा आसन हमें पच्छिम दिसा की ओर होना चाहिए और याद रहे, लाल चादर पे नहीं बैठना, चाहे कोई सावी कलर के चादर हो, वो चल जाएगा अब मैं आप सब को समान के बारे में बता रहूँ, जो समान इसके लिए जरूरत होता है पहले तो केला के पत्ता कम से हुआ तो दो से तीन हाट के आप ले आएए और दूसरा, नो पान के पत्ते, नो कसेली और थोड़ सा कच्चे चावल नो उड़ुल का फूल, नो दिये, नो केले और सफेद छोटे रसकुले जो समय है जाब करने का ओ मैं समय बता रहूँ आपको साम के समय सात वजे, पच्छिम दिसा की ओर घूम कर ही ये हो सकता है मंत्र जाब करने के लिए आप कोई साभी माला का परियोग कर सकते हैं मोती का हो, तुलसी का हो, तुलसी का होगा तो बहुत ही अच्छा होगा ये मंत्र आपको कम से कम इगारों सो बार जाप करना पड़ेगा अब करना कैसे है ओ मैं आपको बता रहा हूँ पच्छिम दिशा की ओर आसला के आप बहर जाएए केला के पत्ता बिशा कर उस पर नो पान के पत्ते सीधी करके एक के बाद एक ही लाइन में रख दिजिए पान के पत्ते के ऊपर कच्छे चाबल थोड़ा थोड़ा करके नो के ऊपर रख दिजिए उसके बाद कसेली नो कसेली नो पान के पत्ते के ऊपर रख दिजिए जो उर्हुल का फूल आप लाए हैं नो उर्हुल का फूल एक एक करके पान के पत्ते पर रख देजिए उसकी बाद जो केले लाए हैं पान के पत्ते के साइड में एक एक करके केला रख देजिए उसकी बाद जो भी आप पर साथ लाए हैं चोटे रस्कुले उसमें एक की रखिए पान के पत्ते के पर या फिर दो रखिए वो आपके मर्जी है मर रखना जरूरी है उसकी बाद आप नो दिये जो लाए हैं उसको सरसु का तेल डाल कर और उस दिये के पान के पत्ते के बिल्कुल आगे रख कर उसे जलाईए और याद रखे उसमें तेल इतना डालिए कम से हम तो एक से सबाग घंटा तक वो दिया जलते रहना चाहिए उसकी बाद आप नो अगरवत्ती जला कर केले में एक एक लगा देजिए ये गिलास पानी बिल्कुल साफ घर के वो बीच में आप रख देजिए मंत्र बहुती छोटा सा है बहुती ध्यान से सुनिये इस मंत्र को आप चाहें तो इसे आदी घंटा में पूड़ा कर सकते हैं और एक घंटा में भी कर सकते हैं ध्यान से सुनिये इस मंत्र को ओम काली भद्र काली फिर से मैं बता रहा हूं मंत्र ध्यान से सुनिये ओम काली भद्र काली बस इतनी सी सब्द आपको जाप करना है और मांसे प्रात्ना करना है कि है माते आप मुझे दर्शन दीजी अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और सेर कीजिए धन्यवाद